Welcome to pioneer classes. हम लोग बात कर रहे हैं टेंथ क्लास का या polytechnic का, परामेडिकल, आईटीआई या टेंथ लेवल का कोई भी कंपटीशन हो, अगर उसमें जनरल साइंस है तो इस चैप्टर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं। आज का चैप्टर है प्रकाश का अपवर्तन। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका इस क्वेश्चन वाइज हम लोग इस चैप्टर को समझने की कोशिश करेंगे। तो पहला प्रश्न आता है कि प्रकाश के अपवर्तन को चित्र सहित विस्तार से समझाइए। तो सबसे पहले प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है? तो किसी एक समांग माध्यम में प्रकाश की किरण सीधी रेखा में चलती है, परंतु जब प्रकाश की कोई किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाती है तो वह अपने प्रारंभिक मार्ग से विचलित हो जाती है और अन्य दिशा में एक सीधी रेखा में चलने लगती है। प्रकाश किरण के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर अपने मार्ग से विचलित होने को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जैसा कि यहाँ दिखाया गया है कि वायु में आ रही प्रकाश किरण कांच में जैसे ही प्रवेश करती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। पहले माध्यम में चलने वाला ली किरण ओ ए को आपतित किरण और दूसरे माध्यम में चलने वाली किरण ए बी को अपवर्तित किरण कहेंगे। आपतित किरण सीमा पृष्ठ के जिस बिंदु ए पर मिलती है उसे हम आपतन बिंदु कहते हैं और आपतन बिंदु की पर सीमा पृष्ठ के लंबवत जो A N one N two को अभिलंब कहा जाता है। आपतित किरण व अभिलंब के बीच के कोण को हम आपतन कोण कहते हैं और तथा अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को हम अपवर्तन कोण कहते हैं। यदि आपतित किरण आ, अपवर्तित किरण आपतित किरण के सापेक्ष अभिलंब की ओर झुक जाती है तो दूसरे माध्यम को पहले माध्यम के सापेक्ष सघन कहा जाता है। यदि किरण वायु में कांच से का, वायु से कांच में जा रही है और अपवर्तित किरण अभिलंब की ओर झुकी है, अतः कांच वायु के सापेक्ष सघन है। परंतु यदि अपवर्तित किरण किरण आपतित किरण के सापेक्ष अभिलंब से दूर हट रही है तो माध्यम को पहले माध्यम के सापेक्ष विरल माध्यम कहेंगे। यदि किरण कांच से वायु में जा रही है तथा अपवर्तित किरण अभिलंब से दूर हट रही है, अतः वायु कांच के सापेक्ष विरल है। प्रकाश की चाल सघन माध्यम से विरल माध्यम की अपेक्षा कम होती है। याद रखें, प्रकाश की चाल सघन माध्यम में विरल माध्यम की अपेक्षा कम होती है। अगला है दोस्तों, निरपेक्ष अपवर्तनांक तथा सापेक्ष अपवर्तनांक को समझाइए।
निरपेक्ष अपवर्तनांक, जब प्रकाश का अपवर्तन वायु से किसी अन्य माध्यम में होता है तब आपतन कोण की जया तथा अपवर्तन कोण की जया का अनुपात उस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक या केवल अपवर्तनांक कहलाता है। माना प्रकाश का किसी किरण के लिए वायु में आपतन कोण आई तथा किसी अन्य माध्यम से गुजरने पर अपवर्तन कोण आर हो तो साइन आई बटा साइन are का मान माध्यम का अपवर्तनांक कहलाएगा और जिसे एन अक्षर से स्मॉल एन से सूचित करते हैं, अर्थात अपवर्तनांक बराबर साइन आई बटा साइन are. सापेक्ष अपवर्तनांक, यदि पहला माध्यम वायु या निर्वात के स्थान पर अन्य माध्यम हो तो इसे पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का सापेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। इसमें अपवर्तनांक चिन्ह एन के दोनों ओर क्रमशः पहले तथा दूसरे माध्यम का संकेत लिखा जाता है। जैसे कि किरण अगर वायु से कांच में प्रवेश करती है तो अपवर्तनांक को हम ए एन जी से प्रदर्शित करेंगे तथा यह वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कहलाएगा, अर्थात ए एन जी बराबर साइन आई बटा साइन are. इस प्रकार यदि किरण वायु से जल में प्रवेश करती है तो वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक को ए एन डब्ल्यू से प्रदर्शित करेंगे और इसे वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक कहा जाएगा, जहां ए एन डब्ल्यू बराबर साइन आई बटा साइन are. यदि प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाए तथा उस जाते समय दोनों माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर लंबवत गिरती हो तो आपतन कोण बराबर आई बराबर जीरो, तब वह दूसरे माध्यम में जाने पर अपने प्रारंभिक मार्ग से बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती है, अर्थात अपवर्तन कोण आर बराबर जीरो। और इस स्थिति को स्नेल का नियम एन बराबर साइन आई बटा साइन are कहते हैं। लंबवत आपतन के लिए आर बराबर जीरो, अतः साइन जीरो बराबर जीरो डिग्री का मान जीरो होता है, इसलिए एन साइन are बराबर जीरो, तो साइन are बराबर भी जीरो हो गया और इसलिए आर बराबर भी जीरो डिग्री होगा। परंतु तो आ जहां आर अगर नॉट इक्वल टू जीरो, अतः ये आर का मान भी आगे है। प्रकाश किरण की उत्क्रमणीयता से आप क्या समझते हैं, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो प्रकाश किरण की उत्क्रमणीयता माना कि वायु में चली ती एक प्रकाश किरण ओए एक कांच के गुटके पी क्यू आर एस से गुजरती है। यह पी क्यू तल पर अपवर्तित होकर कांच में ए बी दिशा में चली जाती है। इस प्रकार वायु में आपतित ओए तथा कांच में अपवर्तित ए बी ए बी है। यदि वायु में आपतन कोण आई और कांच में अपवर्तन कोण आर हो तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक होगा ए एन जी बराबर साइन आई बटा साइन are. इसके विपरीत यदि कांच के भीतर प्रकाश किरण ए बी बी ए दिशा में चले तब वह पी क्यू पर अपवर्तित होकर वायु में ए ओ दिशा में जाएगी और इस दिशा में कांच में आपतन कोण आर होगा, जैसा कि इस चित्र में दिया गया है, तथा वायु में अपवर्तनांक कोण आई होगा। अतः जब प्रकाश किरण कांच से वायु में जाती है तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक होगा ए बल्कि जी एन ए बराबर साइन are बटा साइन आई। अगर दोनों समीकरणों को गुना कर दिया जाए, ए एन जी गुने जी एन ए, तो इनका गुणनफल एक आएगा, अर्थात ए एन जी व्युत्क्रम होगा एक बटा जी एन ए के। अर्थात वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक और कांच के सापेक्ष वायु के अपवर्तनांक का व्युत्क्रम होता है। यदि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटा दो है तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक दो बटा तीन होगा। यदि माध्यम एक के सापेक्ष माध्यम दो का अपवर्तनांक वन एन टू, तो माध्यम दो के सापेक्ष माध्यम एक का अपवर्तनांक दो एन एक होगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं वन एन टू गुने टू एन वन बराबर वन, अर्थात वन एन टू बराबर वन बटा टू एन वन। यदि तीन समानांतर माध्यम एक दो तीन है तब भी यह नियम लागू होगा और वहाँ पे वन एन टू गुने टू एन थ्री गुने थ्री एन वन बराबर वन होगा। यदि माध्यम एक वायु है, माध्यम दो जल और माध्यम तीन कांच है, तब इन तीनों के अपवर्तनांकों का गुणनफल एक होगा, अर्थात ए एन डब्ल्यू गुने डब्ल्यू एन जी गुने जी एन ए बराबर एक, अर्थात डब्ल्यू एन जी बराबर वन बटा ए एन डब्ल्यू गुने जी एन ए होगा, अर्थात ए एन जी बटा ए एन डब्ल्यू बराबर तो ए एन जी बराबर वन बटा जी एन ए होगा। और इसी को प्रकाश का उत्क्रमणीयता कहा जाता है। प्रकाश किरणों का उत्क्रमणीयता का मतलब कि यह एक दूसरे के व्युत्क्रम अपवर्तनांक को प्रदर्शित करता है।
अगला प्रश्न है आपका कि क्रांतिक कोण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन से क्या तात्पर्य है। तो क्रांतिक कोण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जब कोई प्रकाश किरण मान लेते हैं ओए किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में, जैसे कांच से वायु में जाती है, तो इसका एक छोटा भाग एसी परावर्तित हो जाता है तथा अधिकांश भाग ए बी अपवर्तित रहता है। अपवर्तित किरण ए बी अभिलंब से दूर हटती है और इस स्थिति में अपवर्तन कोण आपतन कोण से बड़ा होता है। अब यदि आपतन कोण का मान धीरे धीरे बढ़ाते जाएं तो अपवर्तन कोण भी बढ़ता जाता है और एक विशेष स्थिति में विशेष स्थिति में आपतन कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है। इस आपतन कोण को इस आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहते हैं तथा इसे सी द्वारा प्रदर्शित करते हैं। क्रांतिक कोण सी सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण है जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 डिग्री होता है। पुनः इस लाइन को क्रांतिक कोण पूछा जाता है बहुत जगह पे। क्रांतिक कोण सी सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण है जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 डिग्री होता है। आगे दोस्तों, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होता है तो विरल माध्यम में प्रकाश किरण का अपवर्तन नहीं होता, बल्कि संपूर्ण प्रकाश परावर्तित होकर सघन माध्यम में ही वापस लौट जाता है। इस प्रकार के परावर्तन को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। इस प्रकार के परावर्तन को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं क्योंकि इसमें प्रकाश का अपवर्तन बिल्कुल नहीं होता तथा संपूर्ण प्रकाश परावर्तित हो जाता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के निम्नलिखित दो नियम हैं। पहला, प्रकाश का गमन सघन माध्यम से विरल माध्यम में होना चाहिए और दूसरा, सघन माध्यम में आपतन कोण का मान विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम के क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए, तभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। अगला है दोस्तों कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दैनिक जीवन में होने वाले अनुप्रयोग का वर्णन कीजिए। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का दैनिक जीवन में अनुप्रयोग, जल में परखनली का चमकीला दिखना, यदि एक खाली परखनली को जल में भरे बीकर में रखकर टेढ़ा कर दिया जाए तो बीकर के ऊपर से देखने पर एक स्थिति में नली का तल चांदी की भांति चमकीला दिखाई देता है। इसका कारण यह है कि नली को टेढ़ा करने पर उस पर गिरने वाले प्रकाश का आपतन कोण बढ़ता जाता है। जब यह कोण कांच का वायु के क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाता है तो प्रकाश नली के भीतर वायु में नहीं जाती, बल्कि नली की दीवार पर पूर्ण परावर्तित होकर आँख में पहुँचने लगता है और हमें नली चमकदार दिखने लगती है। यदि परखनली में जल भर दें तो नली चमकीली नहीं दिखाई देते, क्योंकि कांच जल के लिए क्रांतिक कोण कांच वायु के क्रांतिक कोण से बड़ा होता है। अतः इस स्थिति में प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन नहीं हो पाता है। आगे है कि कांच में पड़ी दरारें का चमकना। जब खिड़की में लगा कांच चटक जाता है तो उसमें दरारें पड़ जाती है, जिनमें वायु की पतली परत आ जाती है। ये दरारें देखने पर चमकीली दिखाई देती है। इसका कारण यह है कि इन दरारों पर पड़ने वाला टेढ़ा प्रकाश वायु की परत में नहीं जाता, बल्कि कांच वायु के सीमा पृष्ठ से पूर्ण परावर्तित होकर आँखों में पहुँच जाता है। इसी प्रकार यदि कांच अथवा जल के भीतर वायु का कोई बुलबुला हो तो वह भी चमकीला दिखाई देने लगता है और इन सब का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आगे कालिख पुते गोले का जल में चमकना। यदि एक धातु के गोले पर सूखी कालिख पोतकर जल से भरे बीकर में रखें तो गोले का तल चांदी की तरह चमकने लगता है। इसका कारण यह है कि कालिख के कारण गोले का तल जल के संपर्क में नहीं आता, बल्कि दोनों के बीच वायु की परत रह जाती है और जल अतः जल वायु के सीमा पृष्ठ पर प्रकाश का पूर्ण परावर्तन होता है, जिससे गोले का तल चमकीला दिखाई देने लगता है। आगे हीरे की चमक। हीरे से वायु में आने वाली किरणें के लिए क्रांतिक कोण बहुत कम, केवल 24 डिग्री का होता है। अतः जब बाहर का प्रकाश किसी तराशे हुए हीरे में प्रवेश करता है तो वह उसके भीतर विभिन्न तलों पर बार बार पूर्ण परावर्तन होता है। जब किसी तल का आपतन कोण 24 डिग्री से कम हो जाता है तब ही प्रकाश हीरे से बाहर आ पाता है और इस प्रकार हीरे में सभी दिशाओं में प्रवेश करने वाला प्रकाश केवल कुछ ही दिशाओं से हीरे से बाहर निकलता है। अतः इन दिशाओं से देखने पर हीरा अत्यंत चमकदार दिखाई पड़ता है। आगे है रेगिस्तान में मरीचिका। कभी-कभी रेगिस्तान में यात्रियों को दूर में पेड़ के साथ साथ उनका उल्टा प्रतिबिंब भी दिखाई देता है। अतः इन्हें ऐसा भ्रम हो जाता है कि वहाँ कोई जल का तालाब है जिसमें पेड़ का उल्टा प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है, परंतु वास्तव में वहाँ तालाब नहीं होता। जब सूर्य की गर्मी से रेगिस्तान का रेत गर्म होता है तो उसे छूकर पृथ्वी के पास की वायु अधिक गर्म हो जाती है। इससे कुछ ऊपर तक वायु की परतों पर ताप लगातार घटता जाता है। अतः वायु के नीचे वाली परत अपेक्षाकृत विरल होती है। जब पेड़ से प्रकाश किरणें पृथ्वी की ओर आती है तो उन्हें अधिकाधिक विरल परतों से होकर आना पड़ता है। इसीलिए प्रत्येक परत पर अपवर्तित किरण अभिलंब से दूर हट जाती है। अतः प्रत्येक अगली परत पर आपतन कोण बढ़ता जाता है तथा किसी विशेष परत पर क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाता है और इस परत पर किरण पूर्ण परावर्तित होकर ऊपर की ओर चलने लगता है। चूँकि ऊपर वाली परतें अधिकाधिक सघन है, अतः ऊपर उठती हुई किरणें अभिलंब की ओर झुक जाती है। जब यह किरण यात्री की आँखों में प्रवेश करती है तो उसे पृथ्वी के नीचे से आती प्रतीत होती है। यहाँ यात्री को पेड़ का उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देने लगता है। आगे है दोस्तों, ठंडे देशों में मरीचिका। बहुत ठंडे देशों में समुद्र पर अथवा बर्फ के क्षेत्रों पर दूर वस्तुओं के प्रतिबिंब वायु में उल्टे लटके दिखाई देते हैं। इसका कारण यह है कि जल तथा बर्फ में लगी वायु की परतें ठंडी होने के कारण सघन हो जाती है और ऊपर की परतें विरल होती जाती है। अतः समुद्र के जल पर तैरते जहाज से चली किरणें ऊपर की ओर जाते हुए वायु की परतों पर अपवर्तित होकर अभिलंब से दूर हटती जाती है और किसी विशेष परत पर पूर्ण परावर्तन के पश्चात नीचे आने लगती है। जब ये किरणें व्यक्ति की आँखों में पहुँचती है तो उसे जहाज का उल्टा प्रतिबिंब ऊपर वायु में लटका हुआ दिखाई देता है और नीचे की परतें भारी होने के कारण चलायमान नहीं होती, इसलिए यह प्रतिबिंब स्थिर दिखाई पड़ता है। और ये सारे के कारण क्या है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आगे है, प्रिज्म से होने वाले श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का चित्र सहित वर्णन कीजिए। वर्ण विक्षेपण का कारण भी बताइए। कहता है प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। सर आइजैक न्यूटन ने 1666 ईस्वी में प्रिज्म द्वारा प्रकाश का विश्लेषण किया और पाया कि सूर्य का प्रकाश अनेक रंगों के प्रकाश से मिलकर बना है। आपने भी वर्षा के पश्चात आकाश में सूर्य के श्वेत प्रकाश में रंग बिरंगा इंद्रधनुष अवश्य देखा होगा। इससे यह पता चलता है कि सूर्य के श्वेत प्रकाश में अनेक रंग उपस्थित हैं।
जब किसी टॉर्च या सूर्य के प्रकाश के संकीर्ण प्रकाश पुंज को प्रिज्म के एक फलक पर डाला जाता है तो प्रिज्म के दूसरे फलक निर्गत प्रकाश सात रंगों में विभाजित हो जाती है। इसे पर्दे पर लेने पर सात रंगों की एक पट्टी प्राप्त होती है। प्रकाश का इस प्रकार सात रंगों में विभाजित होना विक्षेपण कहलाता है। श्वेत प्रकाश के विक्षेपण के दौरान पर्दे पर प्राप्त विशेष क्रम में विभाजित स्रोत रंगों को पट्टी को स्पेक्ट्रम या वर्णपट या जिसका अर्थ रंगों का मिश्रण होता है। इन सात रंगों का क्रम नीचे से ऊपर की ओर बैंगनी, आसमानी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, जिसे बैजानियह पीनाला कह सकते हैं। इसको आसानी से याद रखने के लिए V I B G Y O R को विग्रो को याद रखें, जो इन रंगों को अंग्रेजी भाषा में शब्दों के अक्षर से दिखाया जाता है। यहाँ पे आपको चित्र में बिल्कुल साफ दिख रहा होगा। प्रकाश के विक्षेपण के द्वारा बैंगनी प्रकाश का अपवर्तन सबसे अधिक एवं लाल रंग का सबसे कम होता है। अतः बैंगनी रंग का स्पेक्ट्रम में सबसे नीचे एवं लाल का सबसे ऊपर दिखाई देता है। इसका कारण क्या है? तो कोई भी पारदर्शी पदार्थ जैसा कि कांच का अपवर्तनांक प्रकाश के रंग पर निर्भर करता है। यह बैंगनी रंग के लिए सबसे अधिक तथा लाल रंग के लिए सबसे कम होता है। जब प्रकाश किरण प्रिज्म में से गुजरती है तो वह अपने प्रारंभिक मार्ग से विचलित होकर प्रिज्म के आधार की ओर झुक जाती है। प्रकाश किरण में उत्पन्न यह विचलन कोण के अपवर्तनांक पर निर्भर करता है। अपवर्तनांक जितना अधिक होगा, प्रकाश किरण का विचलन भी उतना अधिक होगा। अतः यदि प्रिज्म से गुजरने वाली किरण श्वेत प्रकाश की है, तब इस प्रकाश में उपस्थित विभिन्न रंगों का किरणों में विचलन भिन्न भिन्न होगा और कांच का अपवर्तनांक लाल प्रकाश के लिए सबसे कम तथा बैंगनी प्रकाश के लिए सबसे अधिक है। अतः लाल प्रकाश की किरण प्रिज्म के आधार की ओर सबसे कम झुकती है तथा बैंगनी प्रकाश की किरण सबसे अधिक झुकती है और इस प्रकार श्वेत प्रकाश का प्रिज्म से गुजरने पर वर्ण विक्षेपण हो जाता है। आगे है दोस्तों कि प्रिज्म द्वारा प्रकाश के अपवर्तन एवं विचलन से आप क्या समझते हैं। तो सबसे पहले प्रिज्म को देख लेते हैं कि किसी समांगी पारदर्शी माध्यम का वह भाग जो किसी कोण पर झुके हुए दो समतल पृष्ठों के बीच स्थित होता है, प्रिज्म कहलाता है।
तो प्रिज्म द्वारा प्रकाश के अपवर्तन एवं विचलन से आप क्या समझते हैं? तो पहले प्रिज्म को जानते हैं कि किसी सामांगी पर पारदर्शी माध्यम का वह भाग जो किसी कोण पर झुके हुए दो समतल पृष्ठों के बीच स्थित होता है, प्रिज्म कहलाता है। प्रिज्म के जिन पृष्ठों से प्रकाश का अपवर्तन होता है उन पृष्ठों को अपवर्तक पृष्ठ तथा उनके बीच के कोण को अपवर्तक कोण अथवा प्रिज्म कोण कहा जाता है। दोनों पृष्ठों को मिलाने वाली कोरों को अपवर्तक कोर कहते हैं। अपवर्तक कोर के सामने वाले पृष्ठ को प्रिज्म का आधार कहा जाता है। प्रिज्म द्वारा प्रकाश का अपवर्तन एवं विचलन, तो आप यहाँ फिगर के साथ मिलाते चलें। माना पी क्यू आर कांच के एक प्रिज्म का मुख्य परिच्छेद है। माना कोण पी आर क्यू अपवर्तक कोण है। आपतित किरण बी सी प्रिज्म का पृष्ठ पी आर के बिंदु सी पर आपतित होती है। इस पृष्ठ पर अपवर्तन के पश्चात यह प्रकाश किरण बिंदु सी पर खींचे गए अभिलंब की ओर झुककर सी डी दिशा में चली जाती है। जैसा कि यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि ये सी से डी दिशा में चला गया है, कौन? बी सी चला जाता है। और प्रकाश किरण ए बी सी डी दूसरे अपवर्तक पृष्ठ क्यू आर के बिंदु डी पर आपतित होती है और अपवर्तन के पश्चात डी पर खींचे गए अभिलंब से दूर हटकर डी दिशा में चली जाती है। अतः प्रिज्म बी सी दिशा से आने वाली किरण डी ई दिशा में विचलित कर देता है और इस प्रकार प्रिज्म प्रकाश की दिशा में कोणीय विचलन उत्पन्न करता है। ये ध्यान रखें, प्रिज्म प्रकाश की दिशा में कोणीय विचलन उत्पन्न करता है। आपतित किरण बीसी को आगे तथा निर्गत किरण डीई को पीछे बढ़ाने पर एक दूसरे को जिस बिंदु पर, मतलब जी बिंदु पर काट रहे हैं, तो इन दोनों के बीच बना कोण विचलन कोण कहलाता है। यानी आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को विचलन कोण कहते हैं और इसे डेल द्वारा सूचित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। विचलन कोण का मान प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक और आपतित किरण के आपतन कोण पर निर्भर करता है। ये याद रखें कि प्रिज्म का विचलन कोण का मान प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक और आपतित किरण के आपतन कोण पर निर्भर करता है। यदि प्रिज्म पर गिरने वाली किरणें किरण के आपतन कोण आई को बढ़ाते हैं तो विचलन कोण का मान घटता है और विशेष आपतन कोण के लिए विचलन कोण का मान न्यूनतम हो जाता है। और इस न्यूनतम विचलन कोण को याद रखें, न्यूनतम विचलन कोण को अल्पतम विचलन कोण कहते हैं। यदि किसी प्रिज्म का कोण ए तथा किसी रंग के किरण के लिए अल्पतम विचलन कोण डेल एम हो, मतलब डेल एम विचलन कोण मिनिमम हो, तो उस रंग के लिए प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक बराबर होगा sine into A plus del M बटा टू बटा साइन ए बटा टू। और पतले प्रिज्म के लिए उत्पन्न विचलन का व्यंजक होता है डेल एम बराबर N minus one into A. अब आगे है प्रकाश के प्रकीर्णन को उदाहरण सहित समझाइए। तो प्रकाश का प्रकीर्णन, जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें अति सूक्ष्म आकार के कण विद्यमान हों, तो इन कणों के द्वारा प्रकाश को कुछ भाग सभी दिशाओं में फैल जाता है और इस घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। लाल रंग के कारण का प्रकीर्णन सबसे कम, प्रकाश का सबसे कम और बैंगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, ये याद रखें। खतरे का सिग्नल लाल क्यों होता है? तो इसके पीछे लाल का प्रकीर्णन ही है। इसका कारण यह है कि लाल रंग का प्रकीर्णन बहुत कम होता है, मतलब बिखराव बहुत कम होता है, इस कारण लाल सिग्नल बहुत दूर तक दिखाई दे जाता है। यही कारण है कि रेलगाड़ी को रोकने के लिए झंडी, क्रिकेट की गेंद तथा अस्पताल की गाड़ी पर क्रॉस का चिन्ह लाल रंग से बना होता है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना। प्रातःकाल या सूर्योदय के समय सूर्य का रंग गहरा पीला, नारंगी और लाल दिखाई देता है, देना भी प्रकाश के प्रकीर्णन पर निर्भर करता है। सूर्योदय या सूर्यास्त के समय जब सूर्य पृथ्वी के क्षितिज पर होता है, सूर्य से आने वाले प्रकाश को वायुमंडल में अधिक मार्ग तक करना पड़ता है ट्रेवल, जिसका कारण सूर्य का प्रकाश बैंगनी, नीले, हरे रंग का प्रकाश लगभग संपूर्ण अंश प्रकीर्णित होकर आकाश में बिखर जाते हैं अथवा अवशेष जो शेष रंग है पीला, नारंगी, लाल का अंश ही पृथ्वी पर हमारे नेत्रों तक सीधा पहुंच पाता है। इसी कारण से सूर्योदय या सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग पीला, नारंगी एवं लाल दिखाई देता है। आगे आकाश का रंग नीला दिखाई देना, तो इसके पीछे का रीजन है कि सूर्य के प्रकाश, सूर्य सूर्य के प्रकाश की किरणें जब वायुमंडल से होकर गुजरती है तो मार्ग में आने वाले वायु के अणुओं, धूल के कणों एवं अन्य पदार्थों के सूक्ष्म कणों द्वारा प्रकीर्णित होती है। बैंगनी एवं नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन लाल रंग के प्रकाश के अपेक्षा 16 गुना अधिक है। अतः बैंगनी एवं नीला प्रकाश चारों ओर फैल जाता है। यह फैला हुआ प्रकाश हमारी आंखों में पहुंचता है, जिसके कारण हमें आकाश नीला दिखाई देता है। यदि वायुमंडल न हो तो सूर्य के प्रकाश के मार्ग में प्रकीर्णन नहीं होता, जिसके कारण हमें आकाश काला दिखाई देता।
है। यही कारण है कि चंद्रमा के तल से दिखने पर आकाश काला, यानी अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश काला दिखाई देता है। आगे आपका प्रश्न है, छोटा-छोटा प्रश्न है, इन प्रश्नों पे हम लोग पहले ही विचार कर चुके हैं। तो आपका पहला प्रश्न आ रहा है क्या कि सघन तथा विरल माध्यम से आप क्या समझते हैं? तो सघन माध्यम यदि अपवर्तित किरण आपतित किरण के सापेक्ष अभिलंब की ओर झुकती है तो दूसरी माध्यम को पहले माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम कहेंगे। और विरल माध्यम यदि अपवर्तित किरण आपतित किरण के सापेक्ष अभिलंब से दूर हटती है तो दूसरे माध्यम को पहले माध्यम के सापेक्ष विरल माध्यम कहेंगे। किसी माध्यम का अपवर्तनांक से आप क्या समझते हैं? तो ये भी हम लोग देख चुके थे कि किन्हीं दो माध्यमों के लिए एक ही रंग का प्रकाश के लिए आपतन कोण की जया तथा अपवर्तन कोण की जया परस्पर समानुपात होते हैं और इसी को हम क्या कहते हैं, इस नियतांक को हम स्नेल का नियम या अपवर्तनांक भी कहते हैं। इस नियम को पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं और इसे एन से प्रदर्शित करते हैं। एन के दोनों माध्यमों जैसे वायु तथा कांच लिखते हैं तो इस प्रकार वायु के सापेक्ष कांच के अपवर्तनांक को हम ए एन डब्ल्यू से प्रदर्शित करेंगे। अपवर्तनांक तथा प्रकाश की चाल में संबंध। अपवर्तनांक तथा प्रकाश की चाल में संबंध है एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक उन माध्यमों में प्रकाश की चालों के अनुपात के बराबर होता है। उदाहरण के लिए वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तो ए एन जी बराबर होता है वायु में प्रकाश की चाल सी बटा कांच में प्रकाश की चाल भी जी। इसी प्रकार वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक ए एन डब्ल्यू बराबर होगा सी बटा भी या ए एन डब्ल्यू बटा ए एन जी बराबर होगा भी जी बटा भी डब्ल्यू। आगे है एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक प्रकाश के रंग पर निर्भर करता है। यह बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए सबसे अधिक तथा लाल रंग के प्रकाश के लिए सबसे कम होता है। आगे जल में किसी गहराई पर रखी वस्तु कुछ ऊपर उठी दिखाई पड़ती है, रेखा चित्र द्वारा स्पष्ट करें। तो इसका हम यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है आपको। बीकर में जिसमें पानी भरा है, बीकर की तली पी बिंदु पर रखा है जिस पर कोई सिक्का पी डैश पर प्रतीत होता है। पी से चलने वाली किरण पानी और वायु अंतरा पृष्ठ पर अभिलंब से दूर चली जाती है और आंखों में ये किरणें पी डैश से आती हुई प्रतीत होती है, इसी कारण सिक्का ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। तो ये क्या है? ये अपवर्तनांक के कारण है, अपवर्तन के कारण है। द्रव में अंशतः डूबी हुई छड़ी छड़ी सीधी नहीं दिखाई पड़ती, क्यों? एक छड़ी ए बी सी पानी में डूबी हुई है मान लेते हैं।
क्योंकि छर के सिरे सी के किरण बीसी पानी के वायु के अंतरापृष्ठ पर पश्चात अभिलंब से दूर हट जाता है और आँखों को की एक किरण सी डैश से आती प्रतीत होती है, जो कि छर का भाग बीसी बीसी डैश के अंदर प्रतीत हो रहा है और यही कारण है कि छड़ी बी बिंदु से मुड़ी हुई प्रतीत होती है। आगे सूर्यास्त के समय सूर्य क्षितिज के नीचे होने पर क्यों दिखाई देता है? हमारी पृथ्वी के चारों ओर लगभग 320 किलोमीटर तक वायुमंडल है। पृथ्वी के धरातल से जैसे जैसे ऊपर जाते हैं वायु विरल होती जाती है, अर्थात घनत्व कम होता जाता है। घनत्व कम होने से वायु का अपवर्तनांक कम होता जाता है, यद्यपि इसका मान एक से सदैव अधिक रहता है। अतः वायुमंडल को वायु की गोलीय परतों का बना हुआ मान सकते हैं, जिनका अपवर्तनांक पृथ्वी के धरातल से ऊपर की ओर घटता जाता है। सूर्योदय के समय जब सूर्य क्षितिज के नीचे होता है तब उससे आने वाली कोई किरण वायुमंडल में प्रवेश करने पर वायु की गोलीय परतों द्वारा अपवर्तित हो जाती है। अपवर्तित होने पर यह किरण अभिलंब की ओर झुकती जाती है और प्रेक्षक की आंख में पहुंचती है। इससे प्रेक्षक को सूर्योदय के समय सूर्य क्षितिज के नीचे होने पर भी दिखाई देता है। इस प्रकार सूर्यास्त के समय भी प्रेक्षक सूर्य के क्षितिज के नीचे होने पर भी दिखाई देता है। तो इसका मूल कारण है वायुमंडल की गोलीय परतों द्वारा अपवर्तन। प्रिज्म द्वारा प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का क्या अर्थ है, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का मूल कारण क्या है, ये हम लोगों ने पूरी तरह से डिस्कस कर चुके हैं। प्रकाश के अपवर्तनांक तथा क्रांतिक कोण में संबंध, तो अपवर्तनांक तथा क्रांतिक कोण में संबंध कहें तो यदि विरल माध्यम को आर से सघन माध्यम डी में प्रदर्शित करें तो स्नेल के नियमानुसार ए एन आर बराबर साइन आई बट्टा साइन आर हो जाएगा, जहां आपतन कोण आई तो क्रांतिक कोण सी हो तो अपवर्तन, अपवर्तनांक, अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाएगा। चूंकि जब आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर होता है तो आपतन, अपवर्तन कोण क्या हो जाता है 90 डिग्री, तो साइन 90 हो जाएगा नीचे, तो ए एन आर बराबर साइन सी बट्टा एक यानी तो साइन 90 का मान हो गया एक, तो साइन सी, तो यहाँ पे हमारा क्या आ गया साइन सी बराबर ए एन आर, तो ए एन आर बराबर वन बट्टा आर एन डी, जहाँ पे आप समझ गए होंगे कि ये क्या है, तो आर एन डी विरल माध्यम के सघन माध्यम का अपवर्तनांक है, तो साइन सी बराबर भी ये आप निकाल सकते हैं। आगे अपवर्तन से संबंधित क्रांतिक कोण की परिभाषा दें, ये हम लोग पहले भी देखे हैं कि सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए माध्यम के अपवर्तन कोण 90 डिग्री होता है, उस आपतन कोण को हम क्या बोलते हैं, क्रांतिक कोण बोलते हैं। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, ये हम लोग का पहले आ चुका है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन से आप क्या समझते हैं, ये भी हम लोग देख चुके हैं। प्रकाश का अपवर्तन से आप क्या समझते हैं, प्रकाश का अपवर्तनांक का प्रकाश की चाल से क्या तात्पर्य है, ये भी देख चुके हैं। सघन और विरल माध्यम से क्या समझते हैं, ये सबसे पहला क्वेश्चन भी था। आगे है कि प्रकाश तरंग दैर्ध्यों के न्यूनतम और अधिकतम तरंग दैर्ध्यों के मान लिखिए तथा न्यूनतम और अधिकतम तरंग दैर्ध्यों तक श्वेत प्रकाश के रंगों का क्रम लिखिए। तो ये क्या होता है, बैजानीय पीनाला मतलब बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। इसका एंगस्ट्रॉम में अगर तरंग दैर्ध्य देखें तो 4000 से 4300 एंगस्ट्रॉम बैगनी का, 4300 से 4600 एंगस्ट्रॉम आसमानी का, जामुनी का, 4600 से 5000 नीला, 5000 एंगस्ट्रॉम से सत्तावन सौ एंगस्ट्रॉम हरा, सत्तावन सौ से 6000 तक पीला और 6000 से चौंसठ सौ तक नारंगी और चौंसठ सौ से अठहत्तर सौ तक लाल। इसमें दो इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट कि बैगनी का कितना होता है तो 4000 से तैंतालीस सौ और लाल का कितना होता है तो चौहत्तर, चौंसठ सौ से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम का तरंग दैर्ध्य होता है। एंगस्ट्रॉम का मतलब दस पर पावर माइनस दस मीटर। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है, ये आ चुका है। रात में दिखने वाले सिग्नल लाल रंग के क्यों होते हैं, ये भी आ चुका है। चंद्रमा के तल से दिखने पर आकाश का रंग कैसा दिखाई देगा, काला, ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि वहाँ पर किरणन न होने के कारण। और फिर यहाँ पे आंकिक प्रश्न है, आपका आंकिक प्रश्न देखिए क्या है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक अगर डेढ़ है, 1.5 है, तथा कांच के सापेक्ष हीरे का अपवर्तनांक 1.61 है, तो वायु के सापेक्ष हीरे का अपवर्तनांक ज्ञात करें। हमें पता है ऐसे कंडीशन में दोनों को गुना करते हैं, है ना, तो वायु के सापेक्ष हीरे का अपवर्तनांक बराबर वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक और गुना कांच के सापेक्ष हीरे का अपवर्तनांक, और सबको गुना कर देंगे तो हमारा जो आएगा वो आंसर हो जाएगा। ठीक, कहता है यदि वायु के सापेक्ष किसी पारदर्शी द्रव का अपवर्तनांक 1.25 है तथा कांच का अपवर्तनांक 1.5 है, जो द्रव के सापेक्ष कांच के अपवर्तनांक की गणना करें, तो ये फार्मूले तो के पे केवल पुट करना होता है। यहाँ पे आप देखिए तीसरा प्रश्न आपका है कि निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड है। यदि कांच का अपवर्तनांक तीन बटा दो है तो कांच में प्रकाश की चाल कितनी होगी? तो प्रकाश की चाल बराबर ये फार्मूला जो आपको दिख रहा है कि प्रकाश की चाल बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटा कांच का अपवर्तनांक, तो इससे भी निकाल सकते हैं। आगे है किसी द्रव का वायु के सापेक्ष क्रांति कोण 45 डिग्री है, तो वायु के सापेक्ष उस द्रव का अपवर्तनांक ज्ञात करें। अगला क्वेश्चन है कि कांच और वायु के क्रांति कोण का मान ज्ञात कीजिए और वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक के 1.5 है, जहां साइन बयालीस का मान 0.67 लेना है। आपको क्या करना है कि इसको स्क्रीनशॉट लेते जाइए और इसको खुद से लिखकर सोल्व कीजिए। यहाँ पे सोल्व देख सकते हैं अगर फंसे तो।
आगे है कि एक वायु में प्रकाश, एक वायु में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पावर आठ मीटर पर सेकेंड, तो उस माध्यम में प्रकाश की चाल ज्ञात कीजिए जिसका वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक 1.5 है। ठीक है, तो फार्मूले पे रख के निकाल सकते हैं। वायु तथा कांच में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड तथा दो गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड है, तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक क्या होगा? तो आप यहाँ पे फार्मूले देख रहे हैं कि ए ए एन जी बराबर वायु में प्रकाश की चाल बटा कांच में प्रकाश की चाल। आगे है एक झील की वास्तविक गहराई दो मीटर, यदि वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन हो तो ज्ञात कीजिए कि झील की तली में रखी किसी छोटी वस्तु की आभासी गहराई क्या होगी, वह तली से कितना ऊपर उठा हुआ होगा। ठीक है, तो आभासी गहराई बराबर होता ही है वास्तविक गहराई बटा अपवर्तनांक। आगे है कि वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा तीन और तीन बटा दो है, तो कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा, फार्मूले पे रख देंगे निकल जाएगा। निर्वात तथा किसी अन्य माध्यम में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पावर आठ मीटर पर सेकंड तथा वन पॉइंट फाइव गुने दस पावर आठ मीटर पर सेकंड है, तो माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा? तो हमें पता है कि माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल और बटा माध्यम में प्रकाश की चाल। आगे कि एक प्रिज्म का कोण 60 डिग्री है तो अल्पतम विचलन कोण 30 डिग्री है, तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक, तो ऐसे कंडीशन में हम अपवर्तनांक बराबर जानते हैं sine A plus del M बटा टू और बटा साइन ए बटा टू, आसानी से निकाल देंगे सबका मान रख के। निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुने दस पावर आठ मीटर पर सेकेंड, जल में प्रकाश की चाल की गणना कीजिए और जल का अपवर्तनांक 1.33 है। तो उसके बाद है कि एक प्रिज्म का कोण 60 डिग्री अल्पतम विचलन 38 डिग्री है, तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा जहां साइन उनचास का मान होता है 0.75, वो आसानी से आपको निकल जाएगा। संलग्न चित्र में अपवर्तन कोण तथा माध्यम बी का माध्यम ए के सापेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। यहाँ पे एक चित्र दिया हुआ है जहाँ पे कोण दिया हुआ है एक आपतन कोण 30 डिग्री, और अगर देखें तो अपवर्तन कोण दिया हुआ है यहाँ पे पंद्रह डिग्री, पंद्रह नहीं इधर पैंतालीस साठ तीस डिग्री आगे है, तो उससे आप निकाल सकते हैं। और यहाँ पे फिर है प्रयोगात्मक या अपवर्तन के नियमों का सत्यापन करें और कांच का स्लैब में आपतन अपवर्तन निर्गत ये सबको निकाल के प्रदर्शित करें। तो गुड लक दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले चैप्टर में अगले पार्ट में।